एक बार जोर से बोलिए जय श्री राम। चलिए आज के क्लास स्टार्ट करते हैं। आज vocabulary में आज की क्लास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आज जो है वर्ड्स वो कल्चर रिलेटेड वर्ड्स है। इंग्लिश में एक तो कल्चर खुद वर्ड होता है और एक कल्चर का मतलब होता है जो सफिक्स होता है। सफिक्स मतलब समझते हैं जो किसी इंग्लिश वर्ड के लास्ट में आकर के जुड़ जाता है उसे बोला जाता है सफिक्स। तो कल्चर एक इंग्लिश का कंप्लीट वर्ड है और कल्चर एक सफिक्स भी है। तो जिस किसी इंग्लिश वर्ड के लास्ट में कल्चर जुड़ा हुआ रहता है तो उस सफिक्स का मतलब होता है फार्मिंग, खेतीबाड़ी करना, कल्चर। तो आज कल्चर रिलेटेड वर्ड है, जैसे एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, सेरीकल्चर, फ्लोरिकल्चर, समझ गए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक ही क्लास में कल्चर रिलेटेड वर्ड जितने भी होंगे मैं टोटल करवा दूंगा आपको, ठीक है। पहले से मैं वर्ड्स लिख के लाया हूं, सारा को डिफाइन करता हूं, ठीक है। तो सबसे पहले देख रहे हैं एग्रीकल्चर है, तो कल्चर पहले मैं एक बार लिख दूं यहाँ पे, समझ ही गए, C U L T U R E। Culture एक सफिक्स है, एक वर्ड भी है, मैंने बता दिया। तो वर्ड के मतलब क्या होता है? संस्कृति, रिवाज, परंपरा और परमानेंट ट्रेडिशन। तो कल्चर किसी इंग्लिश वर्ड के लास्ट में लगा हुआ है तो इसका मतलब क्या होता है? फार्मिंग, फार्मिंग, खेतीबाड़ी, कल्टीवेशन भी बोल सकते हैं इसको, कल्टीवेशन, ग्रोइंग भी बोल सकते हैं, ठीक है, G R O W I N G. तो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर का मतलब क्या होता है? एग्रीकल्चर का मतलब होता है, ध्यान सुनना, समझते जाएगा, कंफ्यूजिंग में आता है। अब इतना अच्छे से क्लियर मैं आपको कर देता हूं, एक ही वर्ड में आपको कभी दिक्कत नहीं होगी। एग्रीकल्चर का मतलब होता है अनाज उगाना, अनाज की खेती बाड़ी करना, ठीक है। फार्मिंग ऑफ, कोई भी वर्ड दे दीजिए, फार्मिंग दे दीजिए, कल्चर दे दीजिए, ग्रोइंग दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। फार्मिंग ऑफ ग्रेन्स, अनाज, गेहूं, चावल, दाल वगैरह जितना सब आ गया सब इसमें एग्रीकल्चर में आता है, कृषि के लिए, ठीक है। अगला है apiculture, A P I, apiculture, C U L T U R E. Apiculture का मतलब होता है मधुमक्खी का पालन करना, ठीक है। अब देखो वहां पे तो मधुमक्खी के पालन करने के लिए या तो आप ब्रीडिंग का यूज कर सकते हैं, वहां दिया रहता है ब्रीडिंग दिया रहेगा, या रीडिंग दिया रहेगा, R E A R I N G, rear मतलब होता है पालन पोषण करना, पालना किसी चीज को, पालन पोषण नहीं, पालना किसी चीज को, ठीक है। तो ब्रीडिंग या रीडिंग ऑफ बीज, मधुमक्खी का बी डबल ई एस, बीज, मधुमक्खी का बी डबल ई है ये, पालन पोषण करना। एपीकल्चर आपको याद होगा, ये वर्ड रिलेटेड है। एक मैं आपको बताया था एपियरी और एक वर्ड बताया था एवियरी, वहीं से ये एपीकल्चर और ये सब वर्ड भी कनेक्टेड है। अगर आप ठीक से सिस्टम से पढ़ेंगे तो सारा वर्ड कनेक्टेड हो जाएगा, पढ़ने में आपको सुविधा होगी। Aviculture, A V I C L, aviculture मतलब होता है चिड़ियों का पालन करना, पेड़ अति पशु, पशु नहीं, पक्षियों का, चिड़िया, पक्षियों का पालन करना, ठीक है। या तो आप ब्रीडिंग दिया रहेगा या रीडिंग दिया रहेगा, ब्रीडिंग या रीडिंग ऑफ बर्ड्स।
तेजी से लिखते जाइएगा, ठीक है। अगला वो, हाँ एक चीज मैं आपको और क्लियर कर देता हूं उसमें, हाँ यहाँ ठीक है, सब ठीक है। हॉर्टिकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसका डेफिनेशन ना बहुत बड़ा है। हॉर्टिकल्चर का मतलब होता है प्लांट्स की खेती करना, पौधे की, फार्मिंग ऑफ प्लांट्स। लेकिन हॉर्टिकल्चर में बहुत सारी चीजें आती है, जान सकिए, सब्जी उगाने के लिए भी इसका यूज करते हैं, फार्मिंग ऑफ वेजिटेबल्स, समझ गए। इसका वर्ड जो है वेजिटेबल्स, इसका वर्ड जो है फ्रूट्स के लिए भी यूज करते हैं, F R U I T S. और इस सब के लिए अलग अलग वर्ड भी होता है, ध्यान से समझना, पूरी वीडियो आप आराम से देखना तब पूरी बात समझ में आएगी, ठीक है। तो कहते हैं कि पौधों की खेती के लिए भी हम हॉर्टिकल्चर का यूज करते हैं, वेजिटेबल्स की खेती करेंगे, साग सब्जी उगाएंगे उसके लिए भी आप हॉर्टिकल्चर का यूज करते हैं, फल फूल अगर आप उगाते हैं उसके लिए भी आप फ्रूट्स के लिए भी यूज कर सकते हैं, फ्लावर्स के लिए भी यूज कर सकते हैं, इसका सबके लिए होता है। लेकिन ये यूज किस सेंस में करते हैं, अगर आप खुद के लिए अगर सब्जी उगाते हैं या पेड़ पौधे उगाते हैं खुद खाने के लिए, तब आप हॉर्टिकल्चर का यूज नहीं करेंगे। ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां लिखा रहता है। कॉमर्शियल यूज, व्यापारिक उद्देश्य से, जब आप अगर व्यापार करने के उद्देश्य से अगर आप सब्जी उगाते हैं या फल उगाते हैं या फूल उगाते हैं, कॉमर्शियल यूज है ये, in commercial use, C O double M E R C I A L, commercial use. Commercial use के लिए अगर करते हैं तब इसको हॉर्टिकल्चर भी कहा जाता है। हॉर्टिकल्चर का मतलब होता है कॉमर्शियल यूज अगर करते हैं तो वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, फ्लावर्स सबके लिए यूज करते हैं, ठीक है। अब है अगला सेरीकल्चर, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, S E R I sericulture, C U L T. Sericulture का मतलब होता है जो सिल्क वर्म समझते हैं, जिसे कपड़े वाला रेशम कीट, silk worm, S I L K, silk worm, ठीक है, silk worm, rearing of silk worm, worm W O R M, extremely sorry D लिखा गया भाई इसे, सिल्क वर्म, वर्म्स भी लिख सकते हैं। रेशम कीट होते हैं ना, जो कीड़े होते हैं जिसे रेशम का मान लीजिए कि कपड़े निकलते हैं, उसी के लिए करते हैं सेरीकल्चर, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सिल्क वर्म, रेशम कीट। अगला है pisciculture, it's a very very important word, spelling ठीक से लिखिएगा, P I S C I, pisciculture, C U L T. Pisciculture का मतलब होता है मत्स्य पालन, मछली की, मछली का पालन करना, ठीक है, मछली का पालन करना। ग्रोइंग लिख लीजिए या कल्टीवेशन लिख लीजिए ऑफ फिश, ये फिश से रिलेटेड वर्ड है। अगला है फ्लोरिकल्चर, ये थोड़ा नाम से ही पता चल रहा होगा, F O flori, F L O R I, floriculture, C U L T U R E. Floriculture मतलब होता है फूलों की खेती करना। आप ध्यान से देखो यहाँ पे, ठीक है, फार्मिंग ऑफ फ्लावर्स, अब देखो फूलों की खेती करना को फ्लोरिकल्चर भी बोलते हैं, है ना। अब फूलों की खेती करना को हॉर्टिकल्चर भी बोलते हैं। देखो मैंने यहां लिखा फ्लावर्स, तो दोनों में क्या अंतर है मैं बताता, जब कॉमर्शियल यूज के लिए आप करोगे यूज तब आपको हॉर्टिकल्चर का यूज करना है। इसका कॉमर्शियल यूज हो भी सकता है और अपने लिए भी आप यूज कर सकते हैं। ये प्रॉपरली फ्लोरिकल्चर के लिए प्रॉपरली ये वर्ड है। फ्लावर की जो फूलों की खेती होती है उसका प्रॉपर वर्ड फ्लोरिकल्चर है, और ये कॉमर्शियल यूज में भी आप हॉर्टिकल्चर यूज कर सकते हैं। आई बात यहां तक समझ में। इसमें कुछ वर्ड्स और हैं, एक ही वीडियो में पूरा है, ज्यादा वर्ड्स नहीं है, लेकिन जितने हैं ये सब थोड़े हार्ड होते हैं, माइंड क्लैश करेगा, तो घर पे आप रेगुलर पढ़ें, मेहनत करें। अगर हिंदुस्तान में आपको अगर सरकारी नौकरी लेनी है तो बिना मेहनत के, कौन सी मेहनत, अथक अटूट प्रयास कीजिए, समझ गए ना, ऐसा प्रयास जो तब तक न थके जब तक आपको मंजिल तक न पहुंचा दे, हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। मामूली चीजें नहीं है आज के डेट में। अगर आप हिंदुस्तान में जॉब चाहते हैं तो आप ये चीज जानते होंगे, एग्जाम का लेवल बहुत टफ है, मेरिट लिस्ट काफी हाई जाती है, ठीक है, क्वेश्चन का लेवल बहुत हार्ड है, तो आप ईमानदारी से पढ़ें। हाँ, इतना पढ़ लेंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं vocabulary में आपको नाइन्टी फाइव परसेंट क्वेश्चन बन जाएगा आपसे, तो चार परसेंट छूट जाएगा उसकी हम गारंटी नहीं लेंगे, इसकी भी गारंटी लेंगे कि हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। फॉर्चून फेवर्स द ब्रेव, भाग जो है तकदीरों, तकदीर जो है वो बहादुरों का ही साथ देता है, है ना। तो आप मेहनत किए हैं तो हो सकता है हंड्रेड परसेंट बन जाए, लेकिन ninety five percent, ninety six percent एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, समझ गए। पूरा मैं आपको लिखा रहा हूं टोटल वर्ड्स। अगला नेक्स्ट कुछ वर्ड्स और हैं, viniculture, V I N I viniculture, C U L T U R E, viniculture को वीटी कल्चर भी बोला जाता है, V I T I viticulture, C U L T U R E। इसका मतलब था अंगूरों की खेती, अंगूरों का जो है सो उगाना, ठीक है, ग्रेप्स, ये हो गया वर्ड्स ग्रेप्स, ठीक है। अगला बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है pomoculture, P O M O C U L T U R E. Pomoculture का मतलब होता है फ्रूट, फल का उगाना, फ्रूट्स, ठीक है। ओलेरी कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वर्ड सब ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। Olericulture, O L E R I, olericulture, C U L T U R E. तो ओलेरी कल्चर का मतलब होता है सब्जी, ये प्रॉपर वेजिटेबल्स के लिए है। आप वेजिटेबल्स के लिए हॉर्टिकल्चर का भी यूज करते हैं कमर्शियल यूज में, वेजिटेबल्स, ठीक है, वेजिटेबल्स। एक्वाकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, it's a very very important. Aquaculture, aquaculture का मतलब होता है जो जलीय जीव होते हैं, जो जलीय पौधे होते हैं, aquatic plants, farming of A Q U A Q U A, aquatic के स्पेलिंग ठीक से लिख लीजिएगा, ए क्यू यू ए, एक्वेटिक मतलब होता है वाटर रिलेटेड, जलीय, एक्वेटिक प्लांट्स, जो जलीय पौधे होते हैं उनकी खेती करना, एक्वेटिक प्लांट्स। और एक्वाकल्चर का मतलब aquatic, farming of aquatic plants and animals, पशुपालन के लिए भी इसका यूज करते हैं, एनिमल्स, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ठीक है। एक्वाकल्चर का यूज जो जलीय, जो जल में रहने वाले जो पेड़ पौधे होते हैं उनकी खेती के लिए भी इसका यूज करते हैं, और जानवरों का, पशु का जो पालन करते हैं उसके लिए भी इसका यूज करते हैं एक्वाकल्चर का। अगला है, बेहतरीन वर्ड है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, arbori, arboriculture, A R B O R, ये बी है, A R B O R I, arboriculture बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। आर्बोरिकल्चर का मतलब होता है पेड़ की खेती करना, पेड़, पेड़, trees, trees and trees and shrubs, S H R U B S, shrubs मतलब समझते हैं जो झाड़ियां वगैरह होते हैं, जो छोटे छोटे पेड़ होते हैं ना, झाड़ी वगैरह, उसको श्रब्स से बोलते हैं। कभी कभी ट्रीज एंड श्रब्स दे देगा तो घबराना नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना है। श्रब्स मतलब झाड़ी होते हैं, छोटे छोटे वृक्ष, पेड़। तो जिसमें पेड़ की खेती करेंगे, पेड़ और पौधे में अंतर है, ध्यान रखिएगा, प्लांट्स का अलग था और ये एबोरिकल्चर ओनली फॉर ट्रीज के लिए है। अगला है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, फंगी कल्चर। ये टॉपिक ये बहुत इंपॉर्टेंट है कल्चर रिलेटेड, ठीक है। Fungi culture, F U N G I C U L T R E, fungi culture का मतलब होता है मशरूम की खेती करना, मशरूम की खेती करना, M A S H R double O M, mushroom की खेती करना, फंगी कल्चर। और कल्चर से रिलेटेड लास्ट वर्ड है cuniculture, C U N I C U L T U R E. Cuniculture का मतलब होता है खरगोश का पशुपालन करना, खरगोश पालना, ठीक है, कॉमर्शियल यूज के लिए भी। ऐसे ये सब वर्ड जो है, दो चार खरगोश घर में पाले हुए हैं तो उसको तो आप नॉर्मल नहीं बोलेंगे, बोलने के लिए बोल सकते हैं, इसे थोड़ा व्यापारिक स्तर पर, बड़े स्तर पर इस सब का वर्ड यूज किया जाता है, क्यूनिकल्चर, रैबिट्स। क्लियर है? कल्चर रिलेटेड अगर आपको एक भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में आएगा तो छूटेगा नहीं, चाहे एग्जाम का लेवल कोई भी क्यों नहीं, ठीक है। पूरा फुल टॉपिक था कल्चर रिलेटेड वर्ड्स, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, आज की शैक्षणिक सभा यहीं संपन्न होती है।